Hello friends, welcome back to study with Gyan Prakash. दोस्तों, ये वीडियो उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है जिनका पिछले कई बार से जो प्री है वो दे रहे हैं, प्री किसी कारण से क्रैक नहीं हो पा रहा है, तो क्या कमी रह जाती है। दूसरी बात यह कि जो लोग पहली बार में प्री क्रैक करना चाहते हैं उनके लिए वीडियो बहुत ही शानदार है। तो यहाँ पर देखिए, जो आपकी परीक्षा है वो 12 जून को है और लमसम हम ये मान के चलते हैं कि 50 वर्किंग डेज, 50 स्टडी डेज आपको मिलेंगे। तो क्या 50 दिनों में प्री को क्रैक किया जा सकता है? निश्चित रूप से किया जा सकता है अगर आप इस वीडियो में दी गई जो विधियां हैं, तकनीकी है, जो रणनीति है, उसका पालन करेंगे, आपका प्री रुकेगा नहीं। ठीक है, तो जो लोग अभी तक यूपी पीसीएस 2022 के प्री के लिए आवेदन नहीं कर पाए हैं वो लोग 12 अप्रैल तक आवेदन कर लें। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहां पर जाकर आप आवेदन कर दीजिएगा। देखिए फ्रेंड्स, कोई भी परीक्षा हो उसको क्रैक करने के लिए दो बातों या दो बातों का ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट है कि what to do and what to do not, क्या करना है और क्या नहीं करना है। ठीक है, तो सबसे पहले तो ये कि कुछ चीज़ें आपको बिल्कुल इसमें जहन से निकाल देनी है। अगर आपने ये सोचा है कि विषयवार, सब्जेक्ट वाइज या फिर टॉपिक वाइज आप जो तैयारी करेंगे उसके लिए नेक्स्ट वन वीक या वन डे का टारगेट रखेंगे, या फिर मतलब अगर आपने ये सेट किया है कि सिर्फ एक विषय को आप एक सप्ताह में पूरा करेंगे, फिर उसके अगले सप्ताह में दूसरा विषय उठाएंगे, फिर उसके अगले सप्ताह में तीसरा विषय उठाएंगे, या फिर आपने ऐसे सेट किया है कि जो पहला तीन दिन होगा उसमें हम इतिहास पढ़ेंगे, फिर चौथे दिन से लेकर सातवें दिन तक हम भूगोल पढ़ लेंगे, उसके बाद पॉलिटी पढ़ लेंगे, उसके बाद ये ये ब्ला ब्ला। तो अगर आपका ये, अगर आप सोच रहे हो इस तरीके से, तो जो कुछ भी पढ़ोगे ना वो एग्ज़ाम में आपको याद भी नहीं आएगा। तो मतलब ये कि अब आपको जो है इस टेक्निक पर नहीं चलना है। ये टेक्निक तब प्रयोग में लाई जाती है जब आपके पास पर्याप्त समय हो। लगभग जो लोग एक साल पहले से स्टार्ट कर लेते हैं वो लोग अपनी भूमिका को अच्छे से तैयार करने के लिए ये टेक्निक अपनाते हैं। लेकिन अब आपके पास क्योंकि ओनली 50 डेज है, मैं मान के चल रहा हूँ कि 50 दिन है, तो यहाँ पर आपको अपने दिन को ही मैनेज करना है। ठीक है, तो डे मैनेजमेंट पर आप ध्यान दीजिए। डे मैनेजमेंट ये सबसे इम्पॉर्टेंट होगा और ये सबसे कारगर होगा। ठीक है, तो एक दिन में सुबह, फिर दोपहर मतलब आफ्टरनून, उसके बाद शाम इवनिंग या नाइट मान लीजिए इसे, तो ये तीन, तो इसमें कम से कम अभी आपको जो है one point five to two hour और इसी प्रकार से, मतलब कम से कम 6 से 8 घंटे का समय अब आपको स्टडी में देना होगा। अगर प्री को क्रैक करना है ये टाइम आपको मैनेज करना होगा। अगर आप वर्किंग हैं, दोपहर में आप समय नहीं निकाल पाते हैं, तो ये समय आपको सुबह या शाम में जाके मैनेज करना होगा। तब आपका जो वर्किंग मतलब जो स्टडी टाइम है उसको सुबह या शाम में आप मैनेज करिए। लीस्ट कम से कम 5 घंटे का टाइम तो दीजिए। ठीक है, 4 से 5 घंटे बहुत ज़रूरी है, उससे ज़्यादा, और इसके बाद जितना अधिक समय देंगे वो आपके उतने ही फेवर में रहेगा। और यहाँ पर सबसे पहले ये ध्यान दीजिए कि एक दिन में सिर्फ एक विषय मत पढ़िए। सुबह आपने अगर हिस्ट्री पढ़ा है तो दोपहर में आप ज्योग्राफी पढ़िए और शाम को आप करंट पढ़िए, ठीक है। करंट कैसे पढ़ना है ये मैं आगे आपको बता रहा हूँ। इसी प्रकार से नेक्स्ट डे में अब यही तीन विषय लेके मत बैठिए। नेक्स्ट डे अब जो अगला टॉपिक है उसको उठाइए। मतलब ये कि आप बिल्कुल ना, जैसे क्लास चलती थी आपकी जब आप पढ़ते थे तो दो दो दिन का टाइम टेबल होता था, उसी प्रकार से टाइम टेबल आपको लेके चलना है। तो रिवीजन भी आपका होता रहेगा और विषयों की अच्छी खासी जानकारी भी आपको मिलती रहेगी और टाइम का सही मैनेजमेंट भी आप कर पाएंगे, सही। और विस्तृत अध्ययन के बारे में अगर आपकी प्लानिंग है कि ये भी आपको एनसीईआरटी पढ़ना है, लक्ष्मीकांत को पढ़ना है, कुछ और भी किताबें हैं तो सारी किताबों को पढ़ना है, तो अब ये प्लान स्थगित, ये काम अब नहीं करेगा। विस्तृत अध्ययन को छोड़ दीजिए फिलहाल इस समय। अगर मुख्य परीक्षा के आंसर राइटिंग प्रोग्राम से आप जुड़े हुए हैं किसी भी कोचिंग संस्थान से, तो ज़्यादा समय मत दीजिए, एक से दो घंटे का समय दीजिए। और सबसे बेहतर तो यही होगा कि अगर आपकी मुख्य परीक्षा निकट नहीं है तो अब इसको रोक ही दीजिए। अगर कोई भी मुख्य परीक्षा आप नहीं देने वाले हैं तो इसको रोक दीजिए, सबसे बेहतर होगा। न्यूज़पेपर सबसे इंपॉर्टेंट होता है, लेकिन न्यूज़पेपर को भी अब मतलब होता ना टू आवर देना, ये टू आवर देने का समय अब नहीं है। न्यूज़पेपर पढ़ने की जो सही तकनीकी है वो मैं आपको अभी बता देता हूँ। सबसे पहले तो आप जो पहला पेज है उस पर जो हेडलाइंस है उसको देख लीजिए। उसके बाद पेपर को लास्ट में जाइए, एकदम पीछे जो विविधा होती है लास्ट पेज उसको वॉच करिए। उसके पहले एक खेल का पेज होता है और एक इकोनॉमी का पेज होता है, बस ये चार पेज देखिए, ठीक है। और हेडलाइन देखने के बाद अगर आपको लगता है कि इंपॉर्टेंट है तो देख लीजिए, नहीं तो बस असली निगाह से देखकर छोड़ दीजिए। जो संपादकीय होता है, संपादकीय में छोटा सा टारगेट होता है तो उसको ज़रूर वॉच करिए। मतलब कुल मिला के आपको न्यूज़पेपर में कितना टाइम टाइम देना है, 25 से लेकर मैक्सिमम 40 मिनट, इससे ज़्यादा नहीं, ठीक है। तो न्यूज़पेपर में इतना समय आपको देना है। अगर आप देना चाहें तो दीजिए, नहीं तो ये जो न्यूज़पेपर है उसकी जगह पर आप कोई करंट अफेयर की मैगजीन या फिर कोई भी अच्छा यूट्यूब चैनल जो आपको करंट कम समय में मैक्सिमम, जिसमें आपका कम से कम पिछले 12 महीने का रिवीजन हो सके, हो सके कुछ पॉइंट्स हो रिवीजन के, टुडे करंट अफेयर हो, और जो टुडे के करंट अफेयर हैं उससे जुड़े हुए जो तथ्य हैं, जो स्टडी जीके का पोर्शन है वो भी कवर हो, तो ऐसा कोई चैनल हो तो उसको भी फॉलो कर सकते हैं आप। फिर न्यूज़पेपर को आप दरकिनार कर सकते हैं, ठीक है। तो विषयों की जो वरीयता है उसको सबसे पहले सेट करें, क्या पढ़ें पहले क्या पढ़ें बाद में। सबसे पहले देखिए इतिहास के बारे में बात करेंगे। पिछले साल के जो क्वेश्चन पेपर हैं अगर उसको आप, अच्छा एक बात और बता दें कि कोई भी फिक्स पैटर्न नहीं होता है। इतिहास से प्रश्न तो बनते हैं, लेकिन ये तय नहीं होता कि प्राचीन इतिहास, मॉडर्न हिस्ट्री और मध्यकालीन इतिहास, तो ये मतलब कितने कितने क्वेश्चन बनेंगे, किस टॉपिक से बनेंगे, किस टॉपिक से नहीं बनेंगे, तो तीनों ही हमको कवर करना है। वैसे एवरेज में देखा जाए तो आधुनिक इतिहास जो है ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, उसके बाद प्राचीन इतिहास, मध्यकालीन इतिहास से जो क्वेश्चन है वो कम बनते हैं, ठीक है।
तो प्रश्नों की संख्या कितनी होती है? लगभग 10 से लेकर 25 के बीच में हो सकती है। तो इतिहास काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कैसे पढ़ना है आगे आपको बता रहा हूँ। उसके बाद ध्यान देना है भूगोल में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट भारत का भूगोल है, देन वर्ल्ड की ज्योग्राफी है, ठीक है। तो उसके बारे में मैं भी आगे चर्चा करेंगे। पॉलिटी में ज़्यादा कुछ आपको नहीं पढ़ना है। पॉलिटी के लिए आप कुछ बहुत सेट क्वेश्चन है उसको देख लीजिएगा, आपका काम चल जाएगा। हालांकि इससे भी क्वेश्चन काफ़ी अच्छे बनते हैं, लेकिन इसका जो सिलेबस है यूँ कहिए कि इतिहास भूगोल की अपेक्षा थोड़ा जल्दी ये तैयार हो जाता है आपका, ठीक है। इकोनॉमी, तो अर्थव्यवस्था से संबंधित जो क्वेश्चन है वो आपके करंट अफेयर के अंतर्गत ही आते हैं, इसको भी आप करंट अफेयर में कवर कर सकते हैं। बाकी कुछ किताबें हैं उसको मैं आगे आपको बता रहा हूँ, वो चीज़ें पढ़ेंगे तो इकोनॉमी का पोर्शन भी कवर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के लिए आ, कोई भी एक अच्छी मैगजीन आप खरीद सकते हैं जिस पर यूपी स्पेशल की कोई मैगजीन हो, अच्छे प्रकाशन की हो। मैं नाम सजेस्ट नहीं करूँगा, आपको पता ही होगा, दुकानदार आपको खुद ही बता देता है कि क्या। तो उत्तर प्रदेश पर आधारित, और हाँ एक वीडियो भी मैं यहाँ पर अपलोड करूँगा तो उत्तर प्रदेश यूपी स्पेशल में, उसमें सारे फैक्ट आपको मिल जाएंगे। थोड़ा लंबा वीडियो होगा, एक से दो घंटे का, लेकिन सारे फैक्ट आपको उसी में मिल जाएंगे, उसकी पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी। तो यूपी ऐसे कवर कर लेना। सामान्य विज्ञान में ज़्यादातर जो प्रश्न होते हैं वो बायोलॉजी से होते हैं, उसके बाद केमिस्ट्री से होते हैं, इसके बाद फिजिक्स से क्वेश्चन होते हैं, लेकिन ये प्रश्न रिपीटेड होते हैं। तो इसके लिए आपको बस लूसेंट पढ़ लेंगे, आपका काम चल जाएगा, और प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन पेपर हैं उससे आपका काम चल जाएगा। पर्यावरण में भी वर्तमान में जो घटनाक्रम होता है यानी कि करंट अफेयर, उससे क्वेश्चन ज़्यादा बनते हैं, बाकी के जो पोर्शन होते हैं वो बायोलॉजी में कवर हो जाते हैं। टेस्ट सीरीज बहुत ही इंपॉर्टेंट है, टेस्ट सीरीज जरूर आपको ध्यान लगाना चाहिए, इससे आपकी तैयारी अच्छी खासी हो जाती है, ठीक है। तो टेस्ट सीरीज, तो कोई भी एक अच्छी टेस्ट सीरीज आप ज़रूर लगाइएगा, और ये टेस्ट सीरीज आपकी रिवीजन में और अच्छे मतलब कम से कम वन टेन प्लस लाने में बहुत अधिक हेल्प करेगा। करंट अफेयर के लिए मैं आपको बता चुका हूँ कि अब करंट अफेयर को बहुत ज़्यादा डीप में जाने की जरूरत नहीं है। कोई भी एक मैगजीन लीजिएगा, उसको तीन से चार बार पढ़िएगा, और कोई भी एक यूट्यूब चैनल फॉलो करिए। और एक बात ध्यान दीजिएगा कि करंट अफेयर कम से कम दो बार, मतलब एक बार तो आपने चैनल पर देख लिया, दोबारा उसका रिवीजन आप करते ही करिए। कब, जैसे आप खाना खा रहे हैं उस समय आप अपना यूट्यूब का जो सेम वीडियो है ना वही ओपन करना, नए वीडियो में नए फैक्टर आते हैं तो याद नहीं हो पाता है, दिमाग अलग अलग तरीके से काम करता है। तो कोई भी वीडियो देखिए दो बार देखिए, एक बार सुबह देख लिया आपने, फिर एक बार रात में जब आप खाना खाने बैठते हैं या फिर सोने जा रहे हैं तो वीडियो को प्ले करके रख दीजिए, और जो कुछ भी है देख नहीं रहे हैं कम से कम सुन लीजिए, तो आपका रिवीजन अच्छे से हो जाता है और फैक्ट आपको याद रहते हैं। तो ये हो गया आपका विषय वरीयता क्रम, ठीक है। तो अच्छा, सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, पिछले टेन ईयर का जो क्वेश्चन पेपर है वो जरूर देखना। मतलब आपकी जो 40 से 45 परसेंट की जो प्रिपरेशन है वो इसी पर बेस करती है, 40 टू 45 परसेंट। तो पिछले 10 साल का जो क्वेश्चन पेपर है इसके लिए अलग-अलग पब्लिकेशन की किताबें आती हैं, वो ज़रूर देख लेना और सभी क्वेश्चंस को फोकस में रखना। और उसी टॉपिक पर, जैसे मान लेते हैं करंट का, करंट का जो क्वेश्चन पूछा गया तो उसका जो अपडेटेड वर्जन है उसको भी याद कर लेना।
और पिछले एक से डेढ़ साल में जो भी परीक्षाएं हो रही हैं, किसी भी संस्था ने करवाई हो, यूपीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो बीपीएससी का पेपर मिले, यूकेपीएससी का पेपर मिले, यूपी ट्रिपल एससी का पेपर मिले, तो जीएस जितने भी पूछे जा रहे हैं एक से डेढ़ साल के अंदर उसको देख लेना, क्योंकि वहाँ से आपको करंट के क्वेश्चन अच्छे मिल जाते हैं और ये आ, मतलब कि आपकी तैयारी अच्छे से हो जाती है, टॉपिक आपके अच्छे से तैयार हो जाते हैं। इतिहास को कैसे पढ़ें फ्रेंड्स, तो इसके लिए सिर्फ एक किताब चाहे तो आप ले सकते हैं, तीन से चार बार पढ़िए, किरण पब्लिकेशन जो किताब होती है इसको आप ले सकते हैं। इसका लिंक मैं दे दूंगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर आप ऑनलाइन भी इसको मंगा सकते हैं। या फिर आप आधुनिक इतिहास के लिए स्पेक्ट्रम की जो लास्ट में समरी आती है उसको पढ़ लीजिएगा, लूसेंट देख लीजिए और घटना चक्र को देख लीजिए, आपका आधुनिक इतिहास कंप्लीट हो जाएगा। प्राचीन इतिहास के लिए आप घटना चक्र एस के पांडे के लास्ट में, यानी कि हर टॉपिक के लास्ट में जो समरी होती है उसको देखिएगा। मेडिवल के लिए सिर्फ घटना चक्र पढ़ लीजिएगा, आपका काम चल जाएगा। एनसीईआरटी के लिए सिर्फ एक किताब जरूर देखिएगा, नौवीं की जो एनसीईआरटी है वो जरूर देख लीजिएगा। और भूगोल के प्रश्नों को हल करते समय जो आपके सामने ग्लोब या फिर मैप जरूर होना चाहिए, और जब भी आप देखें, पढ़ें, कुछ भी पढ़ें वर्ल्ड लेवल पर, इंडिया लेवल पर, तो उसको एक बार मैप में ज़रूर देखें और उसके आसपास के स्थानों को, नदियों को जरूर वॉच करें, इससे भूगोल आपके दिमाग में छप जाएगा। और विश्व का भूगोल वर्ल्ड ज्योग्राफी में सबसे इंपॉर्टेंट होता है मध्य एशिया का भूगोल, और ख़ास तौर से जो भूमध्य सागर के आसपास का क्षेत्र है, ये दो टॉपिक आपको गंभीरता से कवर करना है। और बाकी के जो टॉपिक हैं आपको क्वेश्चन पेपर से मिल जाएंगे, जैसे कि जल की धाराएं, कौन सी धारा किस सागर से उत्पन्न होती है, और खनिज का जो उत्पादन क्षेत्र है, और जनजातियां किस किस, कौन सी जनजाति किस दुनिया में, मतलब किस विश्व के किस देश में पाई जाती है, इस प्रकार से। और राजनीति और संविधान के अंतर्गत घटना चक्र के जो क्वेश्चन है एक भी छोड़ना मत। आर्टिकल एक सौ इक्यावन के बीच में क्या दिया गया है, वेरी इंपॉर्टेंट, रट लेना। प्रस्तावना से संबंधित क्वेश्चन भी बनते हैं तो ये भी देख, देखते हुए आगे बढ़ना। इस पर अच्छा वीडियो आपको मैं अवेलेबल करवा दूंगा पूरा जो है राजनीति और संविधान पर। अर्थव्यवस्था के लिए आप लूसेंट पढ़ लीजिएगा, आपका जो बेस है वो कॉन्सेप्ट हो जाएगा, मतलब ये जो बेस कंसेप्ट है वो क्लियर हो जाएगा, सॉरी। और करंट से ही आपका बजट और योजना तैयार हो जाएगी। तो बजट और योजनाओं से इसके लिए कोई भी एक मैगजीन उठाना और इसको लास्ट डे में तैयार करना, क्योंकि इसमें कुछ कुछ फैक्ट होते हैं, कुछ डेटा होते हैं जो कि आपको लास्ट में ही पढ़ेंगे तभी ये याद रहेंगे, ठीक है। उत्तर प्रदेश की जनसंख्या, नगरीकरण, मेला और संस्थान और जो विभिन्न योजनाएं हैं उससे संबंधित क्वेश्चन बनते हैं। इस पर एक वीडियो मैंने कहा कि आपको मैं दे दूंगा, उसको देख लीजिएगा। विज्ञान के लिए घटना चक्र के जो क्वेश्चन है और प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन है और टेस्ट सीरीज, बस इतने से आपका काम चल जाएगा। पर्यावरण के लिए भी घटना चक्र पढ़ते रहिए और करंट अफेयर देखते रहिए, काम बन जाएगा आपका। करंट अफेयर के लिए जैसा कि मैंने आपको बताया कि कम से कम अक्टूबर से लेकर अक्टूबर 2021 से लेकर, और ये परीक्षा जून में हो रही है तो मई तक का जो करंट है उसको कवर कर लीजिएगा।
ठीक है। और जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे तो छः छः महीने का दो वीडियो मैं सोच रहा हूँ चैनल पर अपलोड किया जाए, अगर आप लोगों की राय रहेगी तो बस। और इसके बाद टेस्ट सीरीज, कोई भी टेस्ट सीरीज आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो अगर इतना आप कर पाएँ तो फिर मेंस के लिए तैयारी करना स्टार्ट कर दीजिएगा, क्योंकि फिर आपका जो प्री है वो रुकेगा नहीं। अच्छा फ्रेंड्स, यहाँ पर वीडियो के अंत में मैं आपसे एक सजेशन चाहता हूँ। सजेशन ये है, देखिए फ्रेंड्स, इसको बिल्कुल मैं मेहनत करूँगा तो उसी मेहनत के बेस पर मैं आपको बता रहा हूँ, इसमें कोई भी बातें अतिशयोक्ति के रूप में नहीं होंगी। एक प्रीमियम ग्रुप के बारे में मैं आपसे राय चाहता हूँ कि एक प्रीमियम ग्रुप बनाया जाए और इस प्रीमियम ग्रुप में हर तीसरे दिन 50 प्रश्नों का एक सेट अवेलेबल हो, जो कि टेस्ट सीरीज के रूप में हो। सेम डे में आपको सुबह क्वेश्चंस डाले जाएंगे पीडीएफ में, शाम को पूरा एक्सप्लेनेशन का, का जो होगा पीडीएफ वो आपको अवेलेबल होगा, ताकि आप टेस्ट टेस्ट कर सकें कि आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं, कितने गलत हो रहे हैं। दूसरी बात है कि रेगुलर जो वीडियोस मिलते हैं आपको इस चैनल पर, सारी पीडीएफ आपको मिलेगी। और कुछ पर्सनल गाइडेंस के लिए एक पर्सनल मोबाइल नंबर, ताकि जो लोग इस प्रीमियम ग्रुप से जुड़ें अगर उनको कोई दिक्कत आ रही है तो पर्सनली कॉल कर सकें अपने एजुकेटर को और अपनी समस्या का पर्सनल डिस्कशन वो कर सकें। और इसके लिए जो फीस लगाई जाएगी वो फीस कितनी होगी, 500 रुपीज़। तो अगर आप लोग सहमत होंगे, अगर आप लोग कमेंट करेंगे तब ये प्रीमियम ग्रुप बनेगा, नहीं तो जैसे चल रहा है चलता रहेगा। और बाकी की चीज़ों के लिए आपको जानकारी इसी प्रकार से प्रोवाइड जिस प्रकार से की जा रही है वो करवाती जाती रहेगी। तो आज के वीडियो में से अगर आपको लगा कि वीडियो शानदार रहा और आपको मार्गदर्शन मिला, अगर आपको लगा कि आपका कॉन्फिडेंस लेवल थोड़ा सा भी ग्रो अप हुआ है, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के बीच इसे शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। तो आप सभी के लिए फिर से happy study, thank you so much.